नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बैंगन भरवा मसाला। ये जो भरवा बैंगन है ना, आपने शायद ही कभी ट्राई किए होंगे। मानती हूँ जब भी घर पे ये बैंगन की सब्ज़ी बनती है ना, तो बच्चे हो या बड़े इतने तरह के मुंह बनाते हैं जो हम देख भी नहीं पाते हैं, फिर हम छोड़ देते हैं इसे बनाना। पर आप इस पर ट्राई करके देखिए, मज़ा आ जाएगा। तीन चम्मच कच्ची मूंगफली को मिक्सर जार में डालें, एक हरी मिर्ची काट कर डाल दें, चार से पाँच लहसुन की कलियां छील कर डालें, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर और इसे ढककर पीस ले। पानी वगैरह नहीं डालना है पीसते समय। इस तरह से ये ड्राई मसाला बनकर तैयार है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है छोटे वाले हरे बैंगन। अब देखिए ये जो बैंगन है ये मैंने तकरीबन 200 से 300 ग्राम जितने लिए हैं। अच्छे से मैंने पानी से वॉश करके इसे साफ़ कपड़े से पोंछ लिया है। साइड से इस तरह से निकाल लेंगे और डंठल के साथ ही इसमें आधे तक कट लगाना है, पूरे कट मत लगाना, आधे तक ही इस तरह से लगाना ताकि मसाला भर सके। अब ये जो मसाला हमने पीस के रखा था ये प्लेट में निकाल लेंगे साइड में और इसके ऊपर हम डाल देंगे दो चम्मच तेल। गरम करके नहीं, कच्चा तेल ही डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद ना ये जो मसाला है हम बैंगन के अंदर भरेंगे। तो तेल डालने से क्या होता है ना कि मसाला के अच्छे से बैंगन के अंदर चिपक जाता है। वैसे क्या ड्राई होता है ना तो बार बार निकल निकल करेगा, इसलिए थोड़ा सा तेल डाल देना, एक बाइंडिंग आ जाएगी। और ये बैंगन में अच्छे से मसाले को भर दीजिए। सच बता रही है बैंगन की सब्ज़ी बहुत मज़ेदार लगती है। और ये जो बचा हुआ मसाला है ना, इसे आपको वेस्ट नहीं करना है, फेंकना नहीं है, इसे हम सब्ज़ी के अंदर ही डालेंगे। एक और मिक्सर जार में मैंने डाल दिए हैं टमाटर। ये तकरीबन तीन से चार टमाटर है, लाल लाल लीजिएगा और दो से तीन लौंग डाल दें। इसे ढककर आपको पीस लेना है। इसमें भी पीसते समय पानी वगैरह का इस्तेमाल ना करें। अच्छे से देखिए मैंने इसे पीस लिया है। उसके बाद मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो ये मसाले वाले जो बैंगन हैं बस इस तरह से ये तेल के अंदर हमें डाल देने हैं और इसे ढककर हमें धीमी आंच पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। तो यहाँ पर तकरीबन दो मिनट हुए हैं तो ढक्कन को हटाकर एक बार इसे हम मिक्स कर लेंगे। बीच बीच में इस तरह से मिक्स करते रहना। अभी भी ये थोड़े से नहीं पके हैं तो इसे ढककर हम और पकाएंगे। टोटल इसे आपको तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। तो यहाँ पर देखिए लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और बैंगन देखिए अच्छे से पक गए। तो इसके अंदर जो हमने वो टमाटर पीस के रखे थे ना, वो इसके अंदर डाल देना है। अच्छे से आपको इस तरह से मिक्स करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मिक्स करने के बाद वो जो बचा हुआ मसाला था ना ड्राई वाला, बस इसके ऊपर आप डाल दीजिए, वेस्ट नहीं करना, डाल देना, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। अच्छे से मिक्स कर ले और लगभग इसे आपको ढककर पकाना है चार से पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर। तो बस इस तरह से ढक दीजिए और बिल्कुल धीमी आंच पर पकाना।
तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये भरवा बैंगन मसाला बनकर तैयार है। सच बता रही हूँ, अगर ये वाली बैंगन की सब्ज़ी आपने ट्राई नहीं की तो आज तक आपने कुछ भी नहीं खाया है। और अगर ये वाली बच्चे हो या बड़े बैंगन की सब्ज़ी अगर आपके बनाई हुए हाथों के खा लेंगे ना तो कभी भी वो मुंह नहीं बनाएंगे। रोटी के साथ दीजिए या पराठों के साथ या चावल के साथ या खिचड़ी के साथ, सभी के साथ ये बहुत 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 ही मज़ेदार लगता है। तो ट्राई करना और मुझे कमेंट्स बताना आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.